Hello friends, welcome you all on CS Academy channel अपली data structure ची series सुरुआ है अणी आच्चाया series मदला lecture no.8 deletion deletion of element from an array lecture no.8 in previous video, we already saw the inserting algorithm insertion जा algorithm अपन पाहला माक्चा series lecture मदले या lecture मदले आपनाज बगणा रहे deletion एका दे element जे हुआ आपलेला array मदले प्रेजेंट असलेला element जरे डिलीट कराया चासला तर त्यासाथी काई algorithms ची अवशक तासते तो algorithm कुण्टा तो आज अपन या lecture मदले या series मदले बगणा रहे तर पूरणा वीडियो बगगा algorithm तुम्हा लवकर लक्षा तील कारण कि हाँ easy algorithm आपनाज इंसर्शन पेक्षा we are going to see what is deleting Deleting means Deleting means removing an element from existing element of array तो माक्चा वीडियो मदे आपन इंसर्टिंग मदे बगईतला होथा ते महां मी सांगितला होथा कि inserting मजी काई एखादE element आपन array मदे insert करने एखादE element आपन आपन इंसर्ट करने ता आचास विरुधध इंसर्ट रिएक ने delete करने मुझे एखादा element ऐरे मधुन remove करनी तुला मुंताथ option deleting यह पण एक operational data structure मदला आपन data structure चो operations चो जो वीडियो बगितला होता तैचा मदे deleting, inserting सगे हे operations आपन बगितली होते है तो वीडियो बगितला नसलता तैचा पन link में तुम्हाला देली लिया है आणि माक्चा previous video ची मझे inserting element ची पन link में देली लिया है description मदे तो वीडियो पन बगा मझे algorithm काया है algorithm inserting चा काया है तो तुम्हाला लवकर लक्षा दिल मझे deleting चा पन तैला आस related आसले मुए तो पन समझुनी तर इथे points पाते what is deleting, deleting means removing an element from existing element of array next, deletion at end of array is easy, deletion at end of array is easy मझे एखादे element जो array मदे शेवटी आ है त्या शेवट्चे element ला काडून टाकना खूब easy है the element present at the end of array, deletion of that element is very easy so in this point, deletion at the end of array is easy जे शेवट्चे element ला काडून टाकना easy है एखादे रांगे मदला शेवट्चे मुला जर जा मंतल त्या शेवट्चे element ला काई जागा बदेलने ची गरस पड़त नहीं त्याँची position लेपन चेएंज होतने शेवट्चे element easily निगून जाव शुकतो परन्तु जर रांगे मदला एखादे मिडल एलिमेंट ला त्या रांगे मदला एखादे मधातले मुलाला ही जर मन тебе आ रांगे लिगून जा तर त्याँचा माख्चे जे सगे मुला है त्याद्चे ला एक एक स्टेप समोरी हाव लागेल कि deletion at the end of array is very easy if to delete an element from mid of array then move element of array one location upward सापन इंसर्शन मदे पाइलो होता कि शेवती element इंसर्ट करना इजी है पन जर मधा element इंसर्ट कराई चा असेल तर आपने ला काया कराऊ लागेल element ला काया कराऊ लागेल one location forward step मदे टाकाऊ लागेल समौर समौर पाठुवा लागेल पन पन डिलीशन मदे काया कराऊ लागेल झाल्या मधातला element जर्वेया काडाऊ ठाकला तर तॉच्या जो काडाऊ ठाकलेले element जें मागते element है तर न्ना काया करा लागेब एक एक step समौर यावलागेल मंझे जर पाचवा एलिमेंट काड़न टाक लातर साव्या नंबर वर उभास लेला मूला ला पाचवा नंबर वर यावला गिल मंझे एक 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 आला अपवर्ड पोजीशन ला यावला गिल हेज या पॉइंट सा अरु था है कि इफ टू डिलीट एन एलिमेंट फ्रम मीड़ अफ एरे देन मूद एलिमेंट आफ एरे वन लोकेशन अपवर्ड ओके समझले सागा ना नेक्स स्लाइड माथे आपन पाएलत है कि दिलीशन इतन मीं एक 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 जाम्पल क्यों ढखो लेला है या माँ ही कंसेप्ट जी आए ति लवकरल अपवर्ड तेरे साथ है एक जाम्पल गेत लेला है कि दिलीशन मीं डेफियनेशन आपड आधिस पहाएले कि removing record from existing structure the existing structure अहे ताच्या जुन एक अखाद record काढ़ून टाकने तला मनताथ deleting एक्जाम्बल आपन पाएला जर वन टू फोर हे existing record है existing record है इथे टू पाई जै अच्छुल इथे टू पाई जै इथे ये थे हाघर 4 element cardoon टाकला हाr forth element cardoon टाकला तर हीथेどもAtas element आतला 14 आपण tenía quarterly या structure माजे फोर 4 strengthen हिह स्ट्रक्चर ऋडे बरबर है example वोथ हो ठाके next मा ते बाऊ algorithm for deletion algorithm मदे काय सांग थले जैसे insertion सल्गोरतम Caesar deletion ऑसा election algorithm थोड़ा easy आहे आणि सेम आहे थोड़ा सा मंझे समझनायास इजी जहेल पन्टु इंसर्शन सा पायलासल तो डिलिशन सा लवकर अच करूंचे तो ठीके आपन आता अल्गोरुदम पाओ मंझे हे एक्जांपल आहे अल्गोरुदम सा एक्चुल अल्गोरुदम नाही है पन्गोरुदम समझन आणि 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 we want to delete element which is present at the position 4 okay so अब लायो 24 नमबर चा जो 24 element है हाँ delete करेंचा है जो 4th position ला present है तर आपन हाँ element काड़ानां तर काय होई 5th number चा जो element है हाँ 5th number चाए element है तला 4th वर यावा लागे और हाँ 6th element ला 5th number वर यावा लागे मंचे number of element पहले 6 होते तर तो या आथा किती होतील 5 होतील आथा 5 होतील कारें एक element आपन अल्डेडी delete के लेला है तर नमबर ओफ elements decrease होतील एक ने आणी positions पन काई होतील 5th number चा 4 वर लिल 6 चा 5 वर लिल करना आपन मधा तुन नस डिलेट करूं टाकला तर हाए element डिलेट हों जेल वर वर हाए element डिलेट जाले वर या पोजिशन्स ला हलाईची गरजने पन मधातला element जाट डिलेट जाला तर हे जे उर्लेले element साहे हे 25 आणी 27 तर ना 111 एक पोजिशन नी समोर्य हो लागे हाँ होता simple algorithm आता आपन एक्च्वल अल्गोर्थम पाणा रहे हे होता एक example हे एक example आहे याच्छा ओके ठीक है तर आता आपन एक्च्वल अल्गोर्थम एक्जांपल पहला था algorithm next slide मत आपन बहुँ algorithms algorithm for deleting algorithm for deleting an element to array at k position k position में जे एक आपला दिलेली आपन आपन एक्च्वल अल्गोर्थम और पहला था आपलेला 4th position जा element जा है to delete करहे जा है 4th position जाएलमेट बिलीट करहे जा है महनुक्त आपन ताला k position में पहला k is a position ठीक है जितना आपन एक्वलेला element डिलेट करहेजे तो शुरुबा तिला आपन इथे बहो गितला कि L is a linear array L is a linear array, N is a number of elements जसा आपन माक्चा element, माक्चा algorithm मदे पुस्ट दहेच एक्जाम्बल गितला होता करना समझना साइटि में तेच वेरिबल्स समोर continue के लिए L is a linear array, N is a number of element, K is a position, atom is a element that we want to delete from existing array Step 1 मदे इथे सांगितला है, Initialize the counter, तिकड़े आपन आपन इनिशिलाइज केला होता, atom किती आ है तो इथे आपन काय करना रहे K position सा, जो आपला element आहे मंज़े आपनला इथे काय केला आपन, 4th position सा element आपनला इडिलीट करे सा है K is a position of element that we want to delete K किती जाला, 4 जाला, तर या 4th number चा कोंटा element है, 24 number element है बरुबर है, तर 24 मंज़े L A of K मंज़े L A या array मदला, 4th number चा position कुठे set करे सा है Atom मधे set करे सा, Atom कोंटा है, Element Element आपनला जो डिलीट करे सा, ओके L A नावा चा array मदला, 4th number चा position आपनला, Atom मधे set करे सा मनचा आता, Atom ची value किती जली, 24 करें, L A या 4th element ची value किती है, 24 मंदो माता, Atom ची value किती जली, Atom ची value किती जली, 4 जली करें, Step 1 मधे आपनला, Initialize काउंटर के ला, Atom is equals to L A of K K is equals to 4, so L A of 4 is equals to 24, so Atom ची value किती जली, 24 Step number 2 मधे सांगे ला, repeat the step Repeat the step 3 for J is equals to K to N minus 1, N किती जली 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 जली, 6 है हे आपन जे एक variable घेतले ला है, आपनला, Loop चालवेचे, Control structure मधे आपन for loop पाहिला कि Control structure मधे for loop आहेगी, जे structure अगेन अगेन, प्रोग्राम तो चालतो So, हेथे आपन for structure घेतला है, जे कुट परंता चालेल, जो परंता तैची value K to N minus 1 इतकी होई बरोबर ही condition दिली ली, शुरुबातीला K ची value कीती है, 4 है और N minus 1 मंजे कीती है, इते N minus 1 इते 6 minus 1, 6 minus 1 इते 5 होई 6 minus 1 is equals to 5, ओके, मंजे आपनला, जे ची value कुट परंत चालवेचे है 4 to 5 परंत आपनला value चालवेचे, जो परंत जे ची value 5 जाली, लूप चालेल, जे ची value 6 जाली, condition false होईल आपनला जे लूप आहे, ते लूप बंद होईल, आपनला प्रोग्राम एंड होईल स्टेप नमबर 2 मती सांगितला, आपनला, रिपीट करें चे है, मूँ, जे प्लस 1th element backward, जे प्लस 1th element, मंजे आते इथे का सांगितला, सुरुवातीला, जे ची value कीतिया है, k, सागात पहले सुरुवातीला, जे ची value कीतिया है, k, करना आपनला, जे कुट पासन सालवेचे है k to n-1, मंजे 4 to 5 परंत सालवाईजे, मंजे सुरुवातीला, value कीतिया है, j ची, k, k, value कीतिया है, 4, सो, मू, j प्लस 1th element backward, करना, आपनला, काया करेंशे है, हाइएलिमेंट, समोर आने से, हाइएलिमेंट, समोर आने से, बर बर, तर सुरुवातीला, आपनला, काया कर लागेल मंजे 4 है, j ची, value 4 है, j प्लस 1, मंजे कीति जाला, 5, मंजे 5th value, value कीतिया है, backward step लाणाईची, तर 5th value, value 4 मदे, 6th value, value 5 मदे, बर, बर, आपनला, step समोर आनाईची, तर इते ते सांगितले, या step मदे, कि मू, j प्लस 1th element, backward, मंजे 5th वाला, एलिमेंट, 4th position लाणा, 6th वाला, एलिमेंट, 5th position लाणा, करण की आपनला, एक एलिमेंट जरी डिलीट केला, तर पोजिशन पन का होतिल, कमी होतिल, so, step 3 मदे, सांगितले, set, la of j is equal to la of j plus 1, मंजे, हे जे है, j plus 1th element backward, ते इते जाहे, कि मंजे, 5th वाला, element, 4th position लाणा, करण की j ची value सुरुआती ला, कितिया ह है, 4 value है, और j plus 1, मंजे, 5, कमी दुमाल, आधी, सांगितला की, प्रोग्रामिंग मदे, राइट हैंड साइड ची value, लेफ्ट हैंड साइड लाए, असाइड होते, कदी असा होनार ने, कि राइट हैंड साइड ची value, आता, आपन जिवाँ, सिंबल माथेमेटिक से दी, तो, तेमा आपन क्या करोतो, कि राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड, इक्वल इक्वल आसता है, पन प्रोग्रामिंग मदे, असान आसते, इस इक्वल स्टू साइड जिवांते, तो, तेमां ते असाइड में आसता, कि राइट हैंड साइड लेफ्ट हैंड साइड वेरियेबल मदे असाइन होते असाइन होते बरो रहे ताच्छ यह अर्थ हाँ है मनुन ल, A of J plus 1 J किती आहे 4 है J 4 है ना शुरूवातीला J plus 1 मनचे 5 5 नंबर ची जी वैल्यू आहे 5 नंबर ची कुंटी वैल्यू है 25 ती 4th position ला जाए यह 24 जागी 25 वैल करना ही जागारी कामी हुन जेल्ला नाण तो यह आपलेला step number 3 कुट परंत सालवाएचे n-1 परंत मग परत भगू कि n-1 एक नी इंक्रीमेंट होईल फोर लूप मदे यहाँ आपन पाहलो ता तो फोर लूप मदे काहाँ था कि तैचे शुरुवाती ला इनिशिलाइज आपन जे आते इथे काहाँ सांगेतला j is equals to k j is equals to k मग इथे j is greater than equals to greater than or equals to n-1 n-1 आणि मग इथे काहाँ थे j plus plus j plus plus जोड़ा प्रब्लेम है तो इते j plus plus बरबर है j plus plus हे आहे for loop चा स्ट्रक्चर मग increment होईल न j ची वैल्यू इथे j ची वैल्यू इथे सांगेतली ने इते increment होईल तो फोर लूप चा स्ट्रक्चर नू सर j ची वैल्यू इंक्रिमेंट होईल पहले 4 होती माँ आटा की वैल 5 होईल माँ परद का होईल 6th नमबर चा एल्यूमेंट 5th नमबर लास है करने थे j plus 1 j ची वैल्यू जर 5 जाले j plus 1 is equals to 6 तर 6th नमबर ची वैल्यू 5th नमबर लास है बरबर है माँ परद j ची वैल्यू इंक्रिमेंट होईल 6 6 होईल माँ आपले इथे condition चेक होईल कि j आपले ला कुट परंता चालबाईचा है n-1 परंता चालबाईचा n-1 ची वैल्यू किती हील 5 येल्ट माँ इथे j ची वैल्यू 6 जाली तर condition false होईल j ची वैल्यू आपले ला 5 आपले ला लूप चालबाईचा है 4 लूप चालबाईचा है तर येथे j ची वैल्यू जीवा 6 होईल तेवा है लूप false होईल loop false जाले वर का इल step no.4 वर इल end of loop end of loop येथे algorithm end मतलाएका नाही येथे loop ला end मतलाए end of loop जालें step no.5 वर ये set n is equals to n-1 येथे में जासे तुमाला इंसर्टिंग मतली सांगितलो होता की एक element जर आड केला तर obviously जोश्ट है की जर एक जोश्ट आड केली तर array मतले elements जी वैल्यू वाढ़ेल येथे जर आपन एक आदा element काढ़ हुन ठाकला तर number of elements कमी होतील सो इथे आपन काई केलील है set n is equals to n-1 reset the number of elements of array मंज़े आपन number जे element आए इथे 6 दाखोला तर तेची value की तुमील 5 करने एक element आपन बरोबर काढ़ू ना स्टाकला कारण की जे वहाँ इथे value याचावार येईल तर obviously हे काई होईल override होईल 24 कोणाला दिसनार नहीं थे 25 दिसेल मंज़े तो अपॉप डिलीट होँज़ बरोबरे step 7 मदे exist exit जे वहाँ तुमाल संगेल अल्गोरुदम मदे end शब्द येल तर आपला अल्गोरुदम बरोबरे this one is the algorithm for deleting thank you for watching we will catch you in next video